अब आज मैं आपको दिखा रहा हूँ फॉली आउस में जो फार्मिंग किया हुआ है जीनिया फार्मिंग उसको आप ज्यादा से ज्यादा कैसे टिका सकते हो अब आपको एक चीज बताता हूं मैं अभी यह सारे प्लैंट्स हम लोग के ट्रांस्प्लैंट करके होगे लेकिन अभी जैसे यह मानदो यह प्लैंट है सपोस्स तो इसके कोई छोटे छोटे पत्ते दिख रहे आपको तो यह छोटे पत्ते के रूट्स ज्यादा नीचे नहीं गए रहेंगे तो उसके लिए आपको क्या करना है उसको टिकाने के लिए तो आपको एक श्प्रेगन लेना है आप कोई भी शॉप में जाके स्प्रेगन ले सकते हैं मैंने यह एर पॉंप वाला स्प्रेगन लिया हुआ है उसके बाद आपको यह स्प्रेगन से नॉर्मल की तरह इसको स्प्रेगर इस सारे इसको जैसे आपको यह दिख रहे है चोटा पत्ता सा चोटा पत्ता कैसे यह ह उसको टिकाने के लिए क्योंकि उसके रूट्स ज्यादा नीचे नहीं गए उसके रूट्स बहुत उपर है जो बड़े प्लाइंट से उसके रूट्स नीचे गए लेकि इसको टिकाने के लिए उसको भी सरवाय करना स्टार्टिंग में करवाना पड़ेगा यह देखो अब य यह इतने सारे जो प्लाइंट से कने जेसा यह प्राइंट है कि, कर ने सब्यांट का टेंडन सी क्या होता है कि कि सोग करनेगा तो तो पूपन्ज किया करेगा सोख कर लेगा और वह उतना वाटर मेंटेंड कर लेगा स्पांज में और जितना एक्जेट है वह नीचे भाई जगा और छोटे-छोटे प्लैंट्स के रूट्स को अम लोग को वाटर मीज़े झाले